दोस्तों, अगर आप लोग एक credit card के तलाश में हो और आप जो है कई सारे बैंक्स का जो credit card होता है उसमें आप अप्लाई भी कर चुके हो, लेकिन वहाँ पे अप्रूव नहीं हुआ है आपको और आज तक आपको एक credit card नहीं मिला है, तो देखिए एक credit card है जो सभी को मिल जाता है। वो credit card है फ्लिपकार्ट का axis bank credit card, ये वाला, ये जो है ना सभी को मिल जाता है दोस्तों, ईजिली अप्रूव हो जाता है। इसमें कोई भी सिविल स्कोर की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये कार्ड आप कैसे अप्लाई कर सकते हो इसके बारे में तो आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा ही, लेकिन इससे पहले आप लोगों को मैं जो है ना इसके सिविल स्कोर की रिक्वायरमेंट के बारे में, चार्जेस कितने लगते हैं, इसके अलावा लिमिट कितना मिलता है और अप्लाइंग प्रोसेस क्या है, इस कार्ड की एलिजिबिलिटी क्या है, सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे। इसके बाद आप लोगों को अगर लगता है ये कार्ड हमें लेना चाहिए तब आप लोग इसका अप्लाई प्रोसेस देख लेना कि कैसे इसके लिए अप्लाई करना है और अप्लाई कर लेना। ये कार्ड आप लोगों को मिल जाएगा अगर आप एक credit card लेना चाहते हो तो, ठीक है। तो चलिए फटाफट से सबसे पहले टॉपिक पे बात करते हैं कि इसमें चार्जेस कितने लगते हैं। देखिए दोस्तों, इस कार्ड का जो चार्जेस है ना, ये आप लोगों को लगता है पाँच सौ रुपये ज्वाइनिंग फीस, ठीक है, पाँच सौ रुपये ही लगता है ज्वाइनिंग फीस और प्लस एट्टीन परसेंट का जीएसटी लगता है। तो टोटल मिलाकर जो इसका चार्जेस लगता है ज्वाइनिंग के दौरान वो है पाँच सौ नब्बे रुपये। पाँच सौ रुपये इसका ज्वाइनिंग फीस है प्लस नब्बे रुपये एट्टीन परसेंट जी एस टी के रूप में नाइन्टी रुपीज़ लग जाते हैं इसमें, ठीक है। तो पाँच सौ नब्बे इसका ज्वाइनिंग फीस है टोटल। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इससे जो है कुछ भी परचेज करते हो या फिर इसके पैसे का इस्तेमाल करते हो इस credit card से, तो क्या चार्जेस लगते हैं। तो देखिए आप लोगों को पता होगा कि एक मंथ के अंदर आप जो है credit card का अगर पैसा इस्तेमाल करते हो तो इसमें चार्जेस नहीं लगते हैं, लेकिन एक महीने के बाद जो ड्यू डेट होता है उस डेट के बाद से चार्जेस लगने स्टार्ट हो जाते हैं। तो वो चार्जेस भी जानने आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। मान लीजिए किसी ड्यू डेट को आप जो है पैसे नहीं दे पाते हैं तो कितने चार्जेस वहाँ से लगने स्टार्ट हो जाते हैं। देखिए यहाँ पे अगर आप जो है इसका पैसा स्पेंड करते हो, खर्च करते हो, तो आप लोगों को जो है ना एक आ, हर मंथ के एक तारीख को इसका जो है बिल जनरेट होता है, तीन तारीख को ड्यू डेट होता है, तीन तारीख को आप लोगों को जो भी आप स्पेंड कर रहे हो उसको आप लोगों को पे करना होता है, ठीक है। पे करने का तरीका भी आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा मैं, लेकिन पहले आप लोगों को ये जान लेना है कि अगर आप जो है ड्यू डेट जो तीन तारीख को होता है उस दिन अगर आप पेमेंट नहीं कर पाते हो, अगर आपका अमाउंट जो है एक हज़ार से ऊपर का है, आप लोगों को यहाँ पे लेट फीस के रूप में पाँच सौ नब्बे रुपये फिर से देने पड़े, ठीक है, क्योंकि अमाउंट जो है ना एक हज़ार है तो आप लोगों को जो है ना बाउंस चार्ज जो है ना या कहें लेट फीस जो है वो पाँच सौ नब्बे रुपये लगते हैं। लेकिन जो मिनिमम ड्यू शो करता है, आप लोग यहाँ पे साइड स्क्रीन में देख पाएंगे कि एक मिनिमम ड्यू भी पे करने के लिए ऑप्शन आ जाता है। अगर आप axis bank का जो मोबाइल बैंकिंग है ऐप है वहाँ पे जाते हो तो आप लोगों को मिनिमम ड्यू भी देखने को मिलता है। अगर आप मिनिमम ड्यू जो अमाउंट है उसे आप लोग पे कर देते हो, ठीक है, मान लीजिए आपका अमाउंट बड़ा है, ठीक है, लेट सपोज कि चार हज़ार है, पाँच हज़ार, छः हज़ार है, जो भी है, और मिनिमम ड्यू वहाँ पे शो कर रहा है, उसे आप लोग अगर पे कर देते हो तो देखिए मिनिमम ड्यू आप लोग पे कर दिए जो भी वहाँ पे शो हो रहा है, उसके बाद से मतलब तीन तारीख को आपने मिनिमम ड्यू पे किया है, चार तारीख से लेकर जितने दिन तक आप उधर पे नहीं करोगे अमाउंट को, जो टोटल अमाउंट है, हर दिन आप लोगों का 3.6 परसेंट आप लोगों का इंटरेस्ट लगते रहेगा, ब्याज उसमें लगते रहेगा, plus 18 percent G S T per day का बता रहा हूँ मैं, ठीक है। तो आप लोग जो है ना काफ़ी सावधानी से इस्तेमाल करना, आप उतना ही अमाउंट इससे स्पेंड करना अगर आप ले रहे हो तो, ठीक है, जितना आप मंथली पे कर सकते हो। और एक ऑप्शन और भी है कि अगर मान लीजिए आप जो है स्पेंड करते हो और स्पेंड करते हो और आप जो है मंथली उसे पे नहीं कर सकते हो, तो यहाँ पे ईएमआई कन्वर्जन का भी ऑप्शन है। आप जो है कन्वर्ट ईएमआई ऑप्शन का यूज़ करके आप जो है उस अमाउंट को ईएमआई में कन्वर्ट कर सकते हो। ईएमआई जो है मैक्स टू मैक्स ट्वेल्व मंथ के लिए रहता है। अगर अमाउंट जो है तीस हज़ार प्लस का है तो आप जो है इसे चौबीस मंथ के लिए ईएमआई में कन्वर्ट कर सकते हो उस पैसे को, ठीक है। तो ये था चार्जेस कुछ। और इसके अलावा यहाँ पे और कोई भी हिडन चार्जेस नहीं लगता है। इसके अलावा हर साल जो है ना आप लोग अगर ढाई लाख से ऊपर का इस्तेमाल करते हो, अगर इससे स्पेंड करते हो, तो यहाँ पे जो एनुअल चार्जेस है वो यहाँ पे नहीं लगेगा। और अगर आप जो उसे कम इस्तेमाल करते हो तो पाँच सौ रुपये फिर से आप लोग को जो है नेक्स्ट ईयर देना पड़ेगा, ठीक है। सो ये चार्जेस के बारे में था। एलिजिबिलिटी इसके लिए कुछ भी नहीं है दोस्तों। यहाँ पे ये कार्ड जो है ना काफ़ी आसानी से आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। लो सिविल स्कोर पर मिल जाएगा, कोई भी सिविल स्कोर की रिक्वायरमेंट नहीं है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। यहाँ पे लिमिट की बात करता हूँ तो देखिए लिमिट जो है ना वेरी करता है पर्सन टू पर्सन। अगर आप लोग को थोड़ा बहुत सिविल स्कोर अच्छा है ना तो आप लोग को जो है ना यहाँ पे देखो अप्रूवल के बारे में मैंने बताया कि सिविल स्कोर की रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन लिमिट में सिविल स्कोर की रिक्वायरमेंट होती है। अगर लिमिट आप लोग को अच्छा चाहिए तो आप लोगों का जो सिविल स्कोर है वो अगर अच्छा रहेगा तो आपको लिमिट भी अच्छा मिल सकता है, ठीक है। क्योंकि क्योंकि जो axis bank है जो इसे इशू करती है वो ट्रैक करती है आपके ट्रांजेक्शन को कि कितना ट्रांजेक्शन आपके बैंक अकाउंट्स में हो रहे हैं, ठीक है। अगर अच्छा है तो आप लोग को जो है अच्छा लिमिट्स मिल जाता है। मेरे को इस कार्ड का जो लिमिट है वो सिक्सटी थाउजेंड मिला हुआ है और ये आप लोगों का छः मंथ के अंदर अगर आप अच्छे से इसको इस्तेमाल करते हो, रीपेमेंट्स अच्छे से करते हो बिना लेट किए, तो आप जो है इसका छः मंथ के अंदर जो लिमिट है वो उसे बढ़ा सकते हो। छः मंथ के अंदर ऑप्शन आ जाते हैं इसमें। इसके अलावा दोस्तों अगर इस कार्ड के फीचर्स के बारे में अगर मैं बताऊं तो यहाँ पे इस कार्ड को जो है ना फोर मिलियन लोगों ने यहाँ पे इशू करवा रखा है, मतलब फोर मिलियन लोग इसे यूज़ कर रहे हैं इस कार्ड को। और ये जो है Flipkart Axis bank credit card है, जो कि आप लोग अगर फ्लिपकार्ट से कोई भी सामान परचेस करते हो तो उसमें फाइव परसेंट का यहाँ पे डायरेक्ट डिस्काउंट देखने को मिलता है आपको, ठीक है। मतलब जितने का भी सामान आप परचेस कर रहे हो उसमें फाइव परसेंट आपका डायरेक्टली डिस्काउंट या फिर कहें कैशबैक इसमें मिलता है, ठीक है। तो ये कार्ड काफ़ी अच्छा है। आ, अगर आप मिंत्रा से भी परचेस करते हो ना तो इसमें फिर भी आप लोगों को जो है ना फाइव परसेंट का कैशबैक देखने को मिल जाता है, मतलब एक परसेंट हर जगह आप लोगों को डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। इसलिए इसका जो एनुअल चार्ज है वो काफ़ी ज़्यादा रखा गया है। अदरवाइज ये जो है ना काफ़ी बेनिफिशियल कार्ड अगर आप अच्छे से इस्तेमाल करते हो तो, ठीक है। लेकिन अगर आप नहीं करते हो तो कोई भी credit card जो है बहुत ज़्यादा पैसा चार्ज करती है, ठीक है। तो आप आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो लास्ट टॉपिक है दोस्तों इसका अप्लाइंग प्रोसेस, कैसे आप लोगों को अप्लाई करना है ताकि अप्रूव हो जाए, ठीक है।
दिया गया है लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में, उस पर क्लिक करना है और आप लोगों को मैं अब मोबाइल के स्क्रीन पर लेके जाता हूँ और डिटेल में आप लोगों को बताता हूँ कहाँ पे क्या इन्फॉर्मेशन भरना है ताकि आपका ये कार्ड जल्द से जल्द अप्रूव हो सके। तो चलिए दोस्तों मोबाइल के स्क्रीन पर चलता है।
डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है उस पर आप जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों तो आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप लोगों को सबसे नीचे में जो अप्लाई नाउ का बटन है इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा, tell us about yourself. अपना पैन नंबर आप लोगों को सबसे ऊपर में डालना है। चलिए यहाँ से हम डालते जाते हैं एक एक करके। इसके बाद जस्ट नीचे दोस्तों पैन कार्ड में जो आपका नेम है वो आप लोगों को डाल देना है। याद रहे आपका जो पैन कार्ड में नेम है सेम वैसा ही आप लोगों को नाम अपने यहाँ पे डाल देना है। डेट ऑफ बर्थ आप लोगों को यहाँ पे डाल देना है जो भी आप लोगों के पैन कार्ड में है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो। इसके बाद अपने फादर का फुल नेम यहाँ पे आप लोगों को लिख देना है। इसके बाद मदर का फुल नेम आप लोगों को यहाँ पे डाल देना है। इसके बाद यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर जो भी है आप सेलेक्ट कर लेना। इसके बाद एजुकेशन में आप graduate, under graduate, post graduate जो भी आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो आप डाल देंगे। यहाँ पे ऑक्यूपेशन टाइप में आप सैलरीड हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड हैं आप लोग यहाँ पे टिक कर सकते हो, ठीक है। जो भी आप जैसे सेल्फ एम्प्लॉयड है, सेल्फ एम्प्लॉयड पे क्लिक करके आप लोगों को यहाँ पे नेम ऑफ बिजनेस, बिजनेस का नेम आप लोगों को यहाँ पे डालना होगा। सो यहाँ पे आप जो है बिजनेस का नेम डाल देना। अगर आप सैलरीड हैं तो आपको सैलरीड का ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जिस भी कंपनी में आप काम कर रहे हैं अभी उस कंपनी का नेम आप लोगों को यहाँ पे डाल देना है। इसके बाद इंडस्ट्री टाइप पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है advertising media, banking, manufacturing, government service. यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे जो है ना आप लोगों को इंडस्ट्री टाइप में देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आप जो है जो भी कंपनी में आप काम कर रहे हो वो जिस टाइप की इंडस्ट्री है आप लोगों को सिंपली यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे हमने मैन्युफैक्चरिंग, इंजीनियरिंग, इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे कि सिलेक्ट कर लिया, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। एम्प्लॉयमर सेक्टर में आप लोग यहाँ पे देख सकते हो पब्लिक सेक्टर है या फिर गवर्नमेंट है या फिर मल्टीनेशनल कंपनी है या जो भी जैसा भी कंपनी है आपका, आपको सिंपली सिलेक्ट कर लेना है। तो ये प्राइवेट लिमिटेड कंपनी इंडिया का है, ठीक है। तो इस पर हम सिलेक्ट कर लिए हैं, देख, देख सकते हो आप लोग। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे एनुअल इनकम डालने का ऑप्शन मिल जाता है। एनुअल इनकम अगर आपका टू लाख से ज़्यादा है तभी आप लोगों को credit card जो है इशू करा जाएगा, अदरवाइज नहीं करा जाएगा। तो यहाँ पे आप जो है अपना एनुअल इनकम जो भी है आपका, लेकिन आप एनुअल इनकम यहाँ पे ढाई लाख से ऊपर ही डालना, तभी आप लोगों को जो है ना यहाँ पे ये कार्ड इशू हो। एक्सपीरियंस करंट कंपनी, मतलब करंट कंपनी में कितने साल का एक्सपीरियंस आपका यहाँ पे डालना होगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक साल डाल देते हैं और टोटल ईयर ऑफ एक्सपीरियंस की बात करें तो ये भी एक साल ही है, तो यहाँ पे हम एक लिख देंगे दोनों में, आप लोग देख सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट बटन पे हम सिंपली क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे ईमेल एड्रेस डालने का ऑप्शन आ जाएगा। अगर ईमेल एड्रेस आपका नहीं डाला है तो आप डाल सकते हो, मोबाइल नंबर ऑलरेडी आप लोगों का डाला होगा। इसके बाद करंट रेसिडेंशियल एड्रेस आप लोगों को यहाँ पे डालना है। तो यहाँ पे जो भी आप लोग परचेस करते हो ना फ्लिपकार्ट से सामान वगैरह, तो वहाँ अगर एड्रेस डला हुआ है तो डायरेक्टली वहीं से ले लिया जाता है आप लोगों का एड्रेस, और अगर नहीं डला है वहाँ पे एड्रेस तो आप जो है यहाँ पे एड्रेस अपना दे सकते हो, पूरा एड्रेस, ठीक है। इसके बाद दोस्तों जो भी अपार्टमेंट का एड्रेस आपने दिया है वो रेसिडेंट टाइप में रेंटेड है या पेरेंट ओन्ड है या ओन्ड है या अदर है, ठीक है, तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे अगर आपका खुद का घर है जिसका एड्रेस आप दिए हो तो पेरेंट्स ओन्ड यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों जस्ट नीचे आप लोगों को यहाँ पे वर्क एड्रेस डालने का ऑप्शन मिल जाता है। तो अगर आपका रेसिडेंशियल एड्रेस और वर्क एड्रेस दोनों सेम ही है तो आप जो है यहाँ पे करंट रेसिडेंशियल एड्रेस भी के ऊपर भी आप टिक लगा सकते हो। अदरवाइज अगर आपका वर्क एड्रेस अलग है, ठीक है, तो यहाँ पे वर्क एड्रेस के ऊपर क्लिक करके आप जो है पूरा अपना वर्क एड्रेस दे सकते हो। इतना करते ही दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे एडिशनल ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, जिसमें आप लोगों को सिंपली टिक कर देना है। दो चेकबॉक्स आपको देखने को मिल रहा है, टिक करने के बाद नेक्स्ट बटन पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशंस देखने को मिलेंगे आप लोगों को। नीचे चेकबॉक्स पे क्लिक करना है, इसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। आप लोगों के द्वारा दिए गए मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को आप लोगों को यहाँ पे डालना है। इसके बाद सिंपली वेरीफाई के बटन पे क्लिक कर देना है। इतना करते ही दोस्तों आप लोग देख सकते हो get welcome benefit worth eleven hundred। यहाँ पे आप देख सकते हो get up to five percent cashback on top brands, ठीक है। यहाँ पे जो भी ब्रांड्स मेंशन किए गए हैं सभी में फाइव परसेंट का कैशबैक आपको मिलता है इस कार्ड को लेने के बाद। 1.5% unlimited cashback on all shopping transaction, जितना भी आप शॉपिंग ट्रांजैक्शन करेंगे उसमें 1.5% का कैशबैक मिलेगा आप लोगों को। कम्प्लीमेंट्री डोमेस्टिक लॉन्च विजिट भी आप लोगों को इसमें देखने को मिलता है अगर आप एयरपोर्ट वगैरह में जाते हो तो। Up to thirty percent off at ten thousand restaurants में आप लोगों को देखने को मिलता है। Get welcome benefit of worth eleven hundred. यहाँ पे ये कार्ड्स के फीचर्स हैं, आप लोग देख सकते हो, ठीक है। इसको थोड़ा सा एसेसिंग योर एप्लीकेशन, मतलब आपके एप्लीकेशन को जो है ना एसेस किया जा रहा है, तो आप लोगों को थोड़ा सा वेट करना है। तब तक यहाँ पे जो है ना आप लोगों को इस कार्ड के फीचर्स के बारे में बताया जा रहा है। जैसे ही आपका एप्लीकेशन एसेस हो जाता है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो congratulation your credit card application is conditionally approved, मतलब अप्रूव कर लिया गया है। अब आप लोगों का वीडियो के इश्यू होगा यहाँ पे, जिसमें आप लोगों को आधार वेरीफाई करना है सबसे पहले। तो इसमें आप लोगों को आधार नंबर डालना है। नेक्स्ट पेज में आप जैसे ही प्रोसीड विद वीडियो के के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आधार नंबर मांगा जाएगा। आधार नंबर डाल के आप जो है अपना आधार वेरीफाई करेंगे। इसके बाद जो है आप लोगों से एक एजेंट axis bank का जुड़ेगा जो आप लोगों का पैन वेरिफिकेशन करेगा, जिसमें आप लोगों का यहाँ पे name, address, date of birth पूछा जाएगा। इसके अलावा आप किस कंपनी में काम करते हैं ये आप लोगों से पूछा जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आप लोगों का एक जो है फ़ोटो क्लिक किया जाएगा, साथ में आपके पैन कार्ड का फ़ोटो क्लिक किया जाएगा। और इतना करते ही दोस्तों आप लोगों का जैसे ही वीडियो कैसी सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाता है, आप लोगों का ये जो कार्ड है अप्रूव हो जाएगा और 15 डेज़ के अंदर आप लोगों के घर तक डिलीवर करवा दिया जाएगा। I hope दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गया होगा किस प्रकार से आप लोगों को इस कार्ड के लिए अप्लाई करना था।